हेलो एवरीवन, आज मैं लेकर आई हूँ कच्चे आम के पापड़। बहुत ही फटाफट बनाने की ट्रिक जानेंगे, बहुत ही कम सामान में बन जाती है। दो तीन साल तक ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है, आप इन्हें स्टॉक भी कर सकते हो। तो फिर चलिए ये वीडियो फटाफट से शुरू कर लेते हैं। कच्चे आम के पापड़ बनाने के लिए मैंने यहाँ पर कच्चे आम लिए हैं। चार छोटी साइज़ के कच्चे आम लेना है, उसी के अकॉर्डिंग अपन यहाँ पर सारा मेजरमेंट देखेंगे और इनका छिलका उतार लेंगे। आप इसकी जगह पका हुआ आम भी ले सकते हो, अध पका हुआ आम भी ले सकते हो या बिल्कुल कच्चा आम भी ले सकते हो। ये कच्चे आम मेरे पास छः सात दिन से पड़े हुए थे। मैं सोच रही थी इनका क्या बनाऊं, तभी मेरे को ये पापड़ बनाने का आइडिया आया। ये थोड़े से मेरे पक गए हैं, आपको अंदर से इसका गुद्दा येलो येलो दिख रहा होगा। सारे आम का छिलका उतार लेने के बाद एक मिक्सी के जार में इन्हें ऐड करेंगे, लेकिन इनमें गुठलियाँ भी होती है तो आपको ऐसे हाथ से मैश करके पूरा रस निकाल कर मिक्सी के जार में ऐड कर लेना है। जो गुठली बच जाए उसे फेंकिएगा मत, आप गमले में उगा सकते हो या आपके सामने कोई छोटी मोटी जगह हो उसमें उगा सकते हो, इससे आम का पेड़ उग जाएगा। आम का सारा गुद्दा निकाल लेने के बाद इसमें शक्कर ऐड करेंगे। मीठे का क्या मेजरमेंट रहता है, आम पापड़ सूखने के बाद इसमें मीठा कम हो जाता है तो आपको मीठे की क्वांटिटी यहाँ पर थोड़ी ज़्यादा ऐड करनी है। मैं चार आम में पंद्रह चम्मच शक्कर की ऐड कर रही हूँ। इतना मीठा तो लग ही जाएगा क्योंकि कच्चे आम में खटास रहती है। और इसे मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे और ऐसा आपको स्मूथ ग्राइंड कर लेना है, छानने की वगैरह ज़रूरत नहीं है आपको, बस इसे एक बर्तन में डाल लीजिएगा। मेरे सारे कच्चे आम का आपको कलर ज़रूर येलो दिख रहा है, लेकिन खटास की बात करूं तो ये उतने ही खट्टे हैं जितना कच्चा आम आता है। अब नीचे से गैस ऑन करके इसे पका लीजिएगा। काला नमक, सिंपल नमक ये मत ऐड कीजिएगा, उनसे टेस्ट भी नहीं लगती है। आम खुद ही एक फ्लेवर होता है तो इसमें इलायची पाउडर वगैरह भी ऐड मत कीजिएगा। जब तक इसका कलर डार्क ना हो जाए तब तक आपको इसे पकाना है। और ये देखिए पहले से कितना ज़्यादा इसका डार्क कलर हो चुका है और कंटेंसी आपको ये रखनी है। एक दिन में ही सेट करना चाहो तो थोड़ी सी और गाढ़ी कंटेंसी कर लीजिएगा। अब नीचे से गैस बंद करके एक प्लेट लेंगे। इस पर आप थोड़ा सा घी स्प्रेड कर सकते हो या तेल भी स्प्रेड कर सकते हो। इससे क्या हो कि आम पापड़ चिपकेगी नहीं।
जिस आम के पेस्ट को अपन ने पकाया है वो सारा का सारा इसमें डाल देंगे। ठंडा मत होने दीजिएगा बर्तन में, वरना क्या होगा, बर्तन में ही सेट होने लग जाएगा। गरम गरम को आपको प्लेट में डाल लेना है। लेयर आप पर डिपेंड करती है, थोड़ी मोटी रखना चाहो तो मोटी भी रख सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर बिल्कुल पतली रखूँगी। ये जल्दी से भी सेट हो जाएगी और टेस्ट भी लगेगी। थोड़े से ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हो। बीच बीच में इनके बाइट आएंगे ना, बड़े ही टेस्टी लगेंगे पापड़ में। मैं यहाँ पर काजू, बादाम, पिस्ता ऐड कर रही हूँ। आधे घंटे तक आपको इसे हल्की धूप में रखना है, फिर नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर रख सकते हो या पंखे की हवा में भी रख लीजिएगा। मेरी तरह इतनी पतली लेयर रखोगे तो ये छः सात घंटे में ही सेट हो जाएगी। या आप ज़्यादा दिन तक स्टोर करना चाहो तो इन्हें दो तीन दिन तक अच्छी तरीके से सूखने दीजिएगा। एक दिन हुआ है, मुझसे बिल्कुल भी वेट नहीं हो रहा है। वाइट वाली जो प्लेट में मैंने सेट की है वो तो मैं खा चुकी हूँ। पहले मैं सोची कि आपको दिखा तो दूँ, वरना ये भी चट कर जाएगी मेरी फैमिली। अभी ये अच्छी तरीके से सेट नहीं हुई है। ये देखिए मेरे हाथ के बार बार ये चिपक रही है। आप अच्छी तरीके से इसे सूख जाने के बाद ही खाइएगा। ये इतनी ज़्यादा थिक है, इतनी ज़्यादा ट्रांसपेरेंट है कि आप मेरा हाथ देख सकते हो। आप गर्मियों में बनाकर साल भर तक ऐसे आम पापड़ खा सकते हो। ना ऑयल की ज़रूरत पड़ेगी फ्राई करने के लिए, ना और किसी चीज़ की ज़रूरत है। I hope आपको ये आम का पापड़ बनाना पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं सरोज शर्मा मिलती हूँ एक ऐसी नई रेसिपी और एक नए टेस्ट के साथ।